नमस्कार दोस्तो शिविल इंजिनियरिंग सपोर्ट के एक पहुत ही महत्पुन विडियो में आपका स्वागत है मैं हूँ आपका दोस इंजिनियर अभी सेक सिंग दोस्तो अगर आप भी एक ऐसे जगह पे घर बनवाने के प्लानिंग कर रहे हैं जहां पे अभी तक दोस्तो पक्ति सड़क नहीं पहुची हुई है दोस्तो कुछ ऐसा ही हाल इस वाले साइट का भी है आप देख सकते हैं कि जहां पे घर बनवाया जारा दोस्तो उसके चारो साइड में खेत ही खेत है रास्ता तो है दोस्तो लेकिन वह अभी कच्चा है उसे बनाया जाना भी बाक्तो दोस्तो ऐसे जगह में अगर घर बनवाना है तो सबसे ज़्यादा रिक्स की बात होती है कि घर का जो फ्लोर लेबल हो जो फर्स का उचाई हो जमीन से वह आखिर कितनी दी जाए ताकि हमें जो है वो फ्यूचर में कोई भी दिक्कत ना आए चुकि अब भी रोड कच्चा है तो ऐसा नहीं कि ताउंबर वो कच्चा ही रहेगा दोस्तो आने वाले दिन में रोड तो बनाये जाएंगे रोड दोस्तो बनता है तो रोड क्या होता है कि उंचा होता है लेकिन आपका घर एक बार बन गया दोस्तो तो उसकी उंचाई उपर नहीं होने जा रही है हाँ वैसे तो आजकल जैक वगड़ा लगा करके लोग उंचा करते हैं लेकिन उसमें फिर से एक फ्लोर का खर्चा आपको आ जाएगा तो ऐसा काम क्या ही करना जो कि आगे चल करके नुकसान दे हो तो दोस्तो बात कर लेते हैं सबसे पहले चली मैं आपको दिखाता हूँ कि यह जो घर बनाया जा रहा है वो जमीन से आखिरकार कितना उपर बनाया जा रहा है सबसे पहले अगर बात कर लेते हैं तो यहां अगर आप ध्यान देंगे दोस्तो तो यह दो फीट उचाई जो है वो ग्राउंड से इस फ्लोर लेवल की रखी गई है ठीक है नीचे में आपको एक बीम दिखरा होगा ग्राउंड बीम और उसके उपर में दो रदे की जुराई हुई है इट की और उसके बाद दोस्तो धाई इंच का डीपीजी किया गया है लेकिन दोस्तो मुझे लग अब होते हैं फिर से बनते हैं और जितना बाद रोड बनाया जाता है उतना बाद दोस्तो उसकी उचाई जो है वो बरती ही चले जाती है लेकिन आपने अगर एक बार घर बनवा लिया तो आप बार बार फर्स को तोर कर उचा तो नहीं करने वाले हो इसलिए दोस्तो अगर दोस्तों आपको safe side रहना है तो इस चीज का आप जो है वो गौर कर सकते हैं फिर मिलते हैं दोस्तों नमस्कार धन्यवाद